आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi students, our question is which of the following has least regeneration. अगर हम बात करते हैं regeneration की, इसका मतलब क्या होता है, ये आपकी एक प्रोसेस होती है जो हमें हमारी ह्यूमन बॉडी के अंदर भी देखने को मिलती है। और इस प्रोसेस में क्या देखने को मिलता है कि आपकी सेल्स हैं वो आपकी ग्रो हो जाती है जब भी कोई पर्टिकुलर टिश्यू या ऑर्गन में रिक्वायरमेंट होती है दोबारा से। अगर हम बात करते हैं ऑप्शंस हमारे पास है nervous system, excretory system, digestive system और रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो दिए गए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम बात करते हैं तो जो आपका ऑप्शन नंबर ए है नर्वस सिस्टम, इसमें क्या हो जाता है कि आपकी लिस्ट regeneration देखने को मिलती है, तो इसीलिए हमारा आंसर ये हो जाता है। क्योंकि जब भी हम बात करते हैं नर्वस सिस्टम के अंदर जनरली आपकी सेल्स होती हैं वो न्यूरॉन्स होती हैं या हम कह देते हैं नर्व सेल्स होती हैं। ये जो आपकी नर्व सेल्स होती हैं ये जनरली आपकी एक पर्टिकुलर फेज में रहती है, उस फेज को हम बोलते हैं जी जीरो फेज। अब ये जो आपका फेज होता है किसी भी पर्टिकुलर लाइफ साइकिल का, सॉरी, सेल साइकिल का, तो ये सेल साइकिल के अंदर हमें देखने को मिलता है कि आपका पर्टिकुलरली सेल है वो किसी भी तरह के डिवीजन के अंदर या आपकी किसी भी तरह के रिपेयर के अंदर नहीं जाती है। रेस्ट हमारे जो ऑप्शन है एक्सक्रीटरी सिस्टम की जो सेल्स होती हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम की जो सेल्स होती हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम्स की जो जिसमें आपका लीवर है उसके अंदर हमें regeneration देखने को मिलती है। तो इस तरह से आपके इन तीनों के अंदर हमें regeneration देखने को मिल सकती है, पर आपका सबसे कम जिसमें देखने को मिलती है वो आपका होता है नर्वस सिस्टम। तो option number A is the right answer. With this, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।